कुआलालंपुर पे छाए सुरमई बादलों को सूरज ने दोनों हाथों से दाएं बाएं धकेल कर अपने झांकने का रास्ता बना लिया था। बारिश ख़त्म हो गई थी और सुनहरी दिन निकल आया था। ऐसे में शहर का एक मशहूर व मारूफ कन्वेंशन सेंटर, जिसको पतरा वर्ल्ड ट्रेड सेंटर कहा जाता था, अपनी पूरी आबोताब से खड़ा था। तकोन इमारत जो सामने से शीशों से ढकी थी और उसके अंदर बड़े बड़े हॉल बने थे, जहां कन्वेंशन और सेमिनार मुनक्किद होते थे। एक तरफ शॉपिंग मॉल था और ऊपर ऑफिस बिल्डिंग्स। बारिसन नेशनल का हेड ऑफिस उसी तकोन इमारत के अंदर वाक़ था और उस वक्त Fatih रामजिल ऑफिस फ्लोर की लॉबी में तेज़ तेज़ चलता जा रहा था। चार पांच अफराद भी उसकी मुईत में कदम उठा रहे थे। Adam बिल्कुल खामोश था। जहन के पर्दे पे बार बार टोकरी से झलकता कार्ड आता था। Fatih रामजिल उससे चंद कदम आगे था। सिक्योरिटी और बॉडी गार्ड्स की मौजूदगी के बायस वो उसके करीब नहीं जा पा रहा था। और फिर रास्ते में उसे देख के रुक रुक जाते लोग, उन जिनको वो मुस्कुरा के हाथ माथे पे ले जाकर सलाम कहता आगे बढ़ता जा रहा था। सर, मुझे आपसे बात करनी है, Adam ने पीछे से उसे पुकारा, मगर Fatih ने उसे एक नज़र भी नहीं देखा। अलबत्ता पॉलिटिकल सिक्योरिटी एड़ियों पे घूमा और गुस्से से उसे घूरा। Adam, तुम मुझसे मिलो कुछ देर तक, मुझे लगता है अब्दुल्ला ने तुम्हें मैनर सिखाए बगैर भेज दिया है। Adam खामोश हो गया। Fatih ऑफिस में चला गया तो वो बाहर बैठ गया। जैसे ही पॉलिटिकल सिक्योरिटी किसी काम से बाहर गया, वो तेज़ी से दस्तक से ऑफिस में दाखिल हुआ। अंदर ब्लाइंड्स खुले थे, रोशनी में कमरा नहाया हुआ लगता था। Fatih ने कोट उतार के स्टैंड पे लटका दिया और ख़ुद पावर चेयर पे बैठा। ऐनक लगाए चंद कागजात देख रहा था। आहट पे भी मुतवज्जे नहीं हुआ। सर, Adam संजीदगी से कहता सामने आया। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। मोहतात सा कनखियों से दरवाजे को भी देख लेता कि कहीं सिक्योरिटी वापस ना आ जाए। क्या मैं आपसे एक बात कह सकता हूँ? मैं नहीं जानता लोग सवाल पूछने की इजाज़त क्यों तलब करते हैं, जबकि उन्हें जवाब में सिर्फ हाँ ही सुनना है। और इजाज़त की उन्हें परवाह नहीं होती। वो अपनी डायरी के सफ़े पलटाते हुए मसरूफ़ अंदाज में बोला था। उसे बहुत से काम करने थे। वो मुल्क के मसरूफ़ तरीन लोगों में से था। Adam का हलक सूखने लगा। सर, आप शम्स साहब के पास गए और उनसे अशर साहब के बारे में मशवरा तलब किया। वो जल्दी जल्दी कहने लगा। Fatih अब सेल फोन उठा के कोई चीज़ डायरी के सफ़े से टैली कर रहा था। उन्होंने ये ज़ाहिर किया कि वो आपके दोस्त हैं और ये कि उन्हें मिसेज़ असरा के इवेंट के बारे में मालूम नहीं है। मगर अशर साहब ने सुबह कहा था कि वो कार्ड सबसे पहले आपकी तरफ लाए हैं, मगर एक कार्ड शम्स साहब के घर भी पड़ा था। शम्स साहब का घर अशर साहब के घर के करीब है। अगर वो पहले उनको कार्ड देकर आए हैं तो यकीनन दोनों की दोस्ती गहरी और फॉर्मेलिटीज़ से पाक है। मगर Adam को लगा वो सुन नहीं रहा। उसकी टांगें होले होले कांपने लगीं।
मुझे लगता है सर, आप गलत आदमी पे भरोसा करके उससे मशवरा लेकर आए हैं, वो आपके साथ मुखलिस नहीं है। Fatih के चलते हाथ रोके उसने नज़रें उठा के Adam को देखा और फिर आंखों को पुरसोच अंदाज में छोटा किया। तुम्हारा नाम क्या है? Adam की चलती ज़ुबान को ब्रेक लगा। Adam बिन मोहम्मद। Adam, राइट? उसने सर हिलाया और फिर Adam पे ठंडी नज़रें जमाए पीछे को टेक लगाई और ऐनक उतारी। Adam, किसी गांव में एक आदमी का कत्ल हो गया तो लोगों ने शहर से एक माहिर सुराग रसां को बुलाया। उसने मौका वारदात का जायज़ा लिया तो मालूम हुआ कि मरने वाला किसी शादीशुदा औरत से अफेयर था। औरत कौन थी कोई नहीं जानता था। सुराग रसां सीधा चर्च गया और पादरी के साथ एतराफ़ी कमरे में बैठ गया। You know, हमारे मसीही भाई जब गुनाह करते हैं तो पर्दे के पीछे वो पादरी के सामने एतराफ़ कर लेते हैं। सो उसने पर्दे के पीछे पादरी से कहा कि फादर, मैं बहुत गुनाहगार हूँ, मेरा एक शादीशुदा औरत से ताल्लुक़ है। Adam सांस रोके सुन रहा था और वो उस पर नज़रें जमाए मदहम मुस्कुराहट से कहे जा रहा था। पादरी ने फ़ौरन पूछा, क्या मिसेस जूलिया से? उसने कहा, नहीं। पादरी बोला, क्या मिसेस मार्था से? उसने कहा, नहीं। तो पादरी ने कहा, फिर यकीनन मिसी मिसेस बारबरा होंगी। सुराग रसा वहाँ से निकल आया। बाहर किसी ने उससे पूछा कि तुम कत्ल की तफ्तीश की जगह क्या करते फिर रहे हो? तो उसने कहा, जब मैं चर्च में गया था तो खाली हाथ था, अब जब कि मैं निकला हूँ तो मेरे पास तीन मुश्तबा औरतों के नाम हैं। आखिर में वो हल्का सा मुस्कुराया। Adam का मुंह खुल गया। चंद लम्हे लगे उसे बात समझने में। आप जानते थे कि वो अशर साहब के साथ मिले हुए हैं, इसलिए आप उनसे मिलने गए ताकि ताकि ये जान सके कि अशर साहब असल में क्या चाहते हैं, उनकी एंड गेम क्या है। Fatih ने जवाब नहीं दिया, मगर उसी मुस्कुराहट के साथ उसे देखता रहा। तुम्हारी तसल्ली हो गई? मैं मैं समझा कि आप, वो कह नहीं सका कि आप बेवकूफ़ हैं। रोब सा रोब था जो उसके वजूद पे तारी हो रहा था। टांगें एक दफ़ा फिर से लरज़ने लगी थीं। Adam, वो आगे को झुका और हाथ वहाँ फंसाए गर्दन उठाए उसे मुस्कुरा के देखा। अगर तुम्हें कभी इंसान की काबिलियत को मापना हो तो पैमाना उस जंग को ना बनाना जो उसने जीती या हारी है, बल्कि हमारे किरदार का तअय्युन तो वो जंगें करती हैं जिनको लड़ने की हम हिम्मत करते हैं। अगर तुम जानना चाहते हो कि कोई इंसान किस मकाम पे खड़ा है तो देखो कि उसके ख्वाब क्या हैं, वो कौन से मकासिद और मंजिलें पा लेना चाहता है। इंसान वो होता है जो उसका सबसे बड़ा ख्वाब होता है, भले वो उसको ना भी हासिल कर सके। और अगर एक आदमी का ख्वाब इस मुल्क के सबसे बड़े ओहदे पे पहुंचना है और अपने मुल्क को एशिया का लीडर बनाना है और वो शख्स उस ख्वाब के लिए आखिरी हद तक कोशिश भी कर रहा है तो वो कुछ भी हो सकता है, मगर बेवकूफ़ नहीं। Adam ने शल से अंदाज में सर हिला दिया। सारे अल्फाज ख़त्म हो गए थे।
सब कहते हैं कि आप हर एक पे एतबार कर लेते हैं। गलत नहीं कहते। आपने मुझसे टिश्यू क्यों नहीं लिया सर, जबकि आप जानते थे कि मैं उसी काम के लिए खड़ा था। Adam, तुम्हें वाकई लगता है कि Fatih बिन रामजिल किसी पे डिपेंड कर सकता है? हैरत भरी मुस्कुराहट के साथ उसने फिर से ऐनक लगाई और डायरी की तरफ मुतवज्जे हो गया। Adam खामोशी से बाहर निकल गया। वो आज पहली दफ़ा Fatih रामजिल से मिला था और उसका दिल एक अजीब खुशगवार हैरत से भर गया था, मगर फिर दिल पे एक बोझ सा आ गिरा। ग्यारह दिन में ये ड्यूटी ख़त्म हो जाएगी और वो कभी उससे यूं नहीं मिल सकेगा। सिर्फ ग्यारह दिन थे उसके पास मुल्क के सबसे बड़े halim से कुछ सीखने के लिए। ज़ाहिर है अभी वो ये थोड़ा ही जानता था कि ये ग्यारह दिन कभी ना ख़त्म होने वाले दिन बनने जा रहे थे। अगली दोपहर शहर पे फैली तो सारा केएल सोने के पानी में नहा गया और गुज़िश्ता रोज़ की बारिश की नमी कुछ देर के लिए कम हो गई। ऐसे में उस कॉलोनी के दोनों तरफ में ऊंचे ऊंचे महल नुमा घरों की दो कतारें बनी थीं। तमाम घरों के लान कुशादा थे और चार दीवारी तीन चार फुट की छोटी सी थी। उनमें एक Fatih रामजिल की रहाइशगाह भी थी जो चमकते सूरज तले दहक रही थी। फासले पे एक दरख्त की ओट में एक कार रुकी खड़ी थी और उसमें वो दोनों बैठी नजर आ रही थीं। Talia ने स्याह लिबास और स्याह टोपी पहन रखी थी और नज़रें झुकाए ग्लव्स हाथों पे चढ़ा रही थी। Datin ने स्कार्फ चेहरे के गिर्द लपेट रखा था और भद्दा सा काला चश्मा लगाए हुए थी। चेहरा मोड़ के Talia की कार्रवाई देखती रही, फिर रह नहीं सकी। दिन दिहाड़े चोरी ज़्यादा ख़तरनाक नहीं होगी Talia? Talia ने स्याह आंखें उठा के उसे घूरा। तुम वाकई बूढ़ी हो रही हो, इसलिए भूल जाती हो कि दुनिया भर में सत्तर फीसद से ज़ायद चोरियां दिन के वक्त होती हैं। हम चोर सिक्योरिटी अलार्म या कुत्तों से इतना नहीं डरते जितना घर वालों से डरते हैं, और दोपहर में सब अमूमन काम पे होते हैं। खैर, सब तैयारी मुकम्मल है ना? उसने दूसरा ग्लव पहनते हुए किसी लीडर की तरह पूछा। Datin ने ठंडी सांस भरी। हाँ, कल मैंने उनका घर केस कर लिया था। दोपहर के वक्त यहाँ सिर्फ तीन गार्ड्स होते हैं और एक मुलाजमा। कुछ अर्सा पहले मिसेज असरा ने बहुत से मुलाजिम फारिग किए थे। बाकी गार्ड्स Fatih साहब या असरा साहिबा के साथ जाते हैं। मैंने ये भी देख लिया था कि उनका होम अलार्म सिस्टम कौन सा है। काश तुम हैकर होती और हम इतने तरद्दुद करने के बजाय सिक्योरिटी सिस्टम को सिर्फ हैक कर लिया करते। अब के Datin ने उसे घूरा था। अव्वल तो ये कि हैकर बनना आसान नहीं होता, दूसरा ये कि उसकी ज़रूरत भी नहीं, क्योंकि एक बच्चा भी किसी का होम अलार्म बंद कर सकता है। चंद फुट के फासले से भी मैं इस आम से जैमर का एक बटन दबाऊंगी और उनका अलार्म जाम हो जाएगा। और सिक्योरिटी कैमरे वो वाईफाई पे हैं। मैं दूसरे जैमर से वाईफाई भी जाम कर दूंगी। फिर मैं दरवाजे पे जाके Fatih रामजिल की नाराज़ वोटर बन के धरना दूंगी। चारों मुलाजिम इकट्ठे हो जाएंगे और मुझे भगाने की कोशिश करेंगे। तुम कोने से दीवार फलांग के अंदर चली जाना। फिर वो उन घरों को देखकर ठंडी आह भर के बोली, क्या तुम्हें इन अमीर लोगों पे तरस नहीं आता Talia, जो ये तक नहीं जानते कि उनकी सिक्योरिटी कंपनीज अभी तक नाइन्टी की दहाई वाली अलार्म टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रही हैं? ये इन बेचारों के साथ कितना बड़ा धोखा है। मेरा ख्याल है हमें यहाँ हर एक घर में चोरी करनी चाहिए ताकि उनके अलार्म की असलियत खोल के उनके सामने रखी जाए। ये उन पे कितना बड़ा एहसान होगा ना? मगर Talia नहीं हंसी। उसका जहन बटा हुआ था। टोपी से बाल अच्छी तरह ढके और ग्लासेस आंखों पे चढ़ाए। फिर कलाई पे बंधी घड़ी देखी। एक एक लम्हा प्लान के मुताबिक इस्तेमाल करना था। मैं तैयार हूँ, सिग्नल जाम करो। लियाना साबरी का उस कॉलोनी पे पहला एहसान, मगर यकीनन ये आखिरी नहीं होगा। लियाना उर्फ Datin ने बहुत फ़याज़ी से बटन दबा दिया। Talia की नज़रें घर के गेट पे जमी थी, जहां सिक्योरिटी गार्ड स्याह सूट और टाई में मलबूस खड़ा फ़ोन पे बात कर रहा था। अलार्म, वाईफाई सब हो गए जाम। अब तुम जा सकती हो और मैं भी। Datin दरवाज़ा खोलने लगी, मगर Talia ने उसके घुटने पे हाथ रखा। एक मिनट। उसकी चौकनी नज़रें गार्ड्स पे जमी थीं। वो कॉल के दौरान एकदम फ़ोन कान से हटाकर देखने लगा, फिर जल्दी से उसे कान से लगाया और शायद अलविदाई कलमात कहकर फ़ोन बंद किया। फिर स्क्रीन पे उंगली फेरता अंदर को भागा। क्या हुआ? कुछ गलत है Datin। वो सांस रोके बिना पलक झपके देख रही थी। जैसे ही वो अंदर गायब हुआ, घर का अलार्म बजने लगा। अगले ही लम्हे वो गार्ड दूसरे दो गार्ड्स के हमरा बाहर आता दिखाई दिया। सब इधर उधर देख रहे थे, पिस्तौल निकाल लिए थे। निकलो यहाँ से जल्दी। उसका फिक्रा मुकम्मल ही नहीं हुआ था कि Datin ने गाड़ी चलाई और मोड़ काट लिया। वो कॉलोनी के सिरे पे थी, इसलिए गार्ड्स की निगाह नहीं पड़ी थी। अलार्म कैसे बचा? Datin हक्का बक्का थी, ये पहली दफ़ा हुआ था। उनके अलार्म सिस्टम में जामर से बचाव के लिए कोई जामिंग अल्गोरिथम का इस्तेमाल किया गया है। अगर कोई सिग्नल जाम करने की कोशिश करे तो गार्ड्स को टेक्स्ट मैसेज पे अलर्ट आ जाएगा और फिर वो खुद अपने हाथ से अलार्म ऑन करके चोर की तलाश में दौड़ते हैं। मालूम होता है कि उन अमीर लोगों को तुम्हारे एहसान की ज़रूरत नहीं है, लियाना साबरी। हाँ, Datin ने मुंह फुला लिया। वो शायद खफा नज़र आ रही थी। हमने उनको अंडर एस्टिमेट किया, अब हम क्या करें? Don't worry Talia के पास प्लान सी है। वो ग्लव्स उतारते हुए आराम से बोली थी। ड्राइव करती Datin ने घूर के उसे देखा। मगर हम उनका अलार्म नहीं बंद कर सकते, यानी हम उनके घर तब तक नहीं जा सकते जब तक वो खुद हमें इनवाइट ना करें। बिल्कुल, और अब वो हमें खुद इनवाइट करेंगे। उसने टोपी उतारी और बैग में फेंकी। स्याह बाल कस के जूड़े में बंधे नज़र आ रहे थे और धुला धुलाया निखरा हुआ चेहरा गहरी सोच में डूबा लगता था।
मगर कैसे? जानती हो एक बेहतरीन कॉन गेम कैसे खेली जाती है? कॉन का लफ्ज़ कॉन्फिडेंस से होता है। हमें देखना होता है कि हमारे शिकार को किस चीज़ पे एतमाद है। अंधा एतमाद। मगर कुछ कॉन गेम्स में हम ये देखते हैं कि हमारा शिकार किस चीज़ से सबसे ज़्यादा डरता है। और तुम्हें पता है लाहौर और मलेशिया के लोग सबसे ज़्यादा किससे डरते हैं? पुलिस से? नहीं Datin, डेंगी से। राइट, Datin ने गहरी सांस लेकर सर हिलाया था। The dengue scam. अगली सुबह जब उस कॉलोनी पे उतरी तो एक लड़की बाईसाइकिल चलाती सड़क पे आती दिखाई दी। उसने हाथों में एक बारीक दस्ताने चढ़ा रखे थे, चेहरे पे सब्ज रंग का डस्ट मास्क था और सर पे पी कैप। साइकिल की टोकरी में अखबारों के रोल पड़े थे जिनको वो एक एक करके हर घर में उछालती जा रही थी। जैसे ही वो मोड़ काट के गायब हुई, सड़क पे फिर से खामोशी छा गई। Fatih रामजल के दरवाजे से गार्ड ने अखबार का रोल खोला तो वो फिल्मी मैगजीन था। वो सफ़े पलटाते हुए अंदर की तरफ चला आया और रिसाला मुलाजमा की तरफ बढ़ा दिया जो उसने लेते साथ ही रैक में रख दिया, क्योंकि ऐसे बेकार रिसाले घर में कोई नहीं पढ़ता था मगर अखबार वाले फेंक जाया करते थे। नाश्ते के लिए मुलाजमा जब ताज़ा ब्रेड लेने बाहर निकली तो वो नामहसूस अंदाज में अपनी कलाई खुजा रही थी। वो हर सुबह उस बेकरी पे ताज़ा ब्रेड लेने आती थी, मगर आज वो शदीद कोफ्त में नज़र आ रही थी। ट्रॉली में रोज़मर्रा का सामान भरते हुए वो कभी माथे पे खारिश करती, कभी गर्दन की पुश्त को रुमाल से रगड़ती। सुर्ख नन्हे नन्हे दाने से उसकी जिल्द पे फूट रहे थे। ये ब्रेड पकड़ाना, उसने तबीयत पे छाई उकताहट से सामने खड़ी मोटी से औरत को मुखातिब किया जो आवाज़ पे पलटी और फिर ब्रेड का पैकेट उठा के उसकी तरफ आई, मगर उसकी जिल्द देख के मुंह खुला रह गया। पैकेट ट्रॉली में करीबन फेंका और खुद बदक के दो कदम पीछे हटी। मुझसे दूर हो, तुम्हें तो डेंगी हो रहा है। डेंगी? मुलाजमा शल रह गई, फिर इधर उधर देखा। औरत अब आगे बढ़ गई थी, किसी और ने नहीं सुना था। वो सर झटकती ट्रॉली धकेलती गई, अलबत्ता चेहरे पे परेशानी के आसार दिखाई देते थे। इन नकली सिम्टम्स को उतरने में कितनी देर लगेगी Talia? Fatih रामजिल के घर से दो गलियां छोड़ के एक पार्क आता था। उसके सिरे पे एक बेंच पे Talia बैठी पैकेट से चिप्स निकाल निकाल के खा रही थी जब हामती कामती Datin उसके साथ आकर बैठी। उन दोनों ने ऊपर तदंग पहन रखा था जिसमें सिर्फ चेहरा दिखता था और नीचे ढीला ढाला सा लिबास। एक दिन, मगर बेफिक्र हो, आधी बीमारी अल्लाह देते हैं तो बाकी आधी गूगल लगा देता है। जब ये डेंगी कनेक्ट।
डेंगू को नेट पे सर्च करेगी तो वो चार मज़ीद अलामात भी ज़ाहिर होने लगेंगी जो हमारे एलर्जिक स्प्रे का हिस्सा ही नहीं थी। मुलाज़मा जिस वक्त डाइनिंग टेबल पे नाश्ता सर्व कर रही थी, उसका जिस्म बुखार से टूट रहा था, सर दुख रहा था और जिल्द पे सुर्ख धब्बे ज़ाहिर हो रहे थे। वो मोबाइल पे डेंगू को सर्च कर चुकी थी और उसे लग रहा था कि वो मरने वाली है। खामोशी से उसने नाश्ता असरा के सामने ला रखा, जो गहरे नीले स्कर्ट ब्लाउज में मलबूस गैलरी जाने के लिए तैयार बैठी थी। गर्दन से चिपकी मोतियों की लड़ी और कलाई में तलाई ब्रेसलेट पहने वो सेल फोन देख रही थी जब किसी एहसास के तहत चौंकी। तुम्हें क्या हुआ? मैम, मुझे शायद डेंगू हो गया है। व्हाट? असरा की आंखें खुल गई। कैसे, कब? ओ गॉड, तुम लोग अपने घरों में पानी क्यों जमा रखते हो? मैम, मेरा कसूर नहीं है, हसन को भी ऐसे ही दाने निकल रहे हैं, वो मुनमुनाई। ओ गॉड! असरा ने कनपटी को छुआ। चेकअप करवाओ ना अपना, और हसन से भी कहो। समी, तुम बच्चों का ख्याल रखना और घर की सफाई अपनी निगरानी में करवाओ। और आज ख्याल आया तुम्हें ये बताने का, रैश तो हफ्ते भर के बाद जाके होती है। उसका नाश्ता हराम हो चुका था। जी मैम, बुखार तो था कुछ दिन से, उसे सोच के ही थकावट होने लगी। पार्क में वो अभी तक उसी तरह बैठी थी। Talia मुसलसल चिप्स खा रही थी, Datin बार बार घड़ी देख रही थी। कितना इंतज़ार करना है मज़ीद? चंद चंद मिनट मज़ीद, वो मुस्कुरा के बोली थी। मिसिस Fatih अब तक पेस्ट कंट्रोल फ़ोन कर चुकी होंगी। चंद मिनट गुजरे और पेस्ट कंट्रोल की एक बड़ी सी वैन करीब से गुजरी। Talia ने गर्दन मोड़ के देखा, स्याह हिजाब के हाले में उसका चेहरा दमक रहा था और लबों पे मुस्कुराहट थी। वैन की ड्राइविंग सीट पे बैठे चीनी नौजवान ने उसे देख के सिर्फ सर को खम दिया और वैन रोक ली। चलो। वो तेज़ी से उठी, आगे पीछे दोनों वैन की तरफ बढ़ी थीं। वैन की पिछली तरफ सवार होकर उन्होंने अपने तदंग उतार दिए। नीचे दोनों ने पेस्ट कंट्रोल का जर्द यूनिफॉर्म पहन रखा था। Talia ने अपने बैग से टोपियां और मास्क निकाल के Datin की तरफ बढ़ाई। पिछली तरफ एक ही वर्कर बैठा था जो उनसे वाकिफ़ लगता था, इसलिए जल्दी जल्दी उनको सिलेंडर और दूसरी चीज़ें थमाने लगा। कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए केत, Datin ने रोबदार आवाज़ में उसे घूरा था। ये तीसरा स्कैम है जो साशा, मैं और आप कर रहे हैं। पहले कभी गड़बड़ हुई थी क्या? हम पेस्ट कंट्रोल में नौकरी ही इसलिए करते हैं ताकि डेंगू स्कैम कर सके। अगर हमारी जगह आप जाली वर्कर्स लेकर जाती तो बाद में फांडा फूट जाता। अब हमारा सारा काम लीगल है, वो बुरा मान के बोला था। और सुनो, Datin कहने लगी तो Talia ने दबी आवाज़ में उसे टोका, ज़्यादा बातें नहीं करो इससे मोटी, शर्म करो, मैं तुम्हारी माँ की उम्र की हूँ। गलत, तुम मेरी दादी की उम्र की हो। चंद मिनट बाद Fatih रामजिल के लॉन में वर्कर स्प्रे करते नजर आ रहे थे। असरा बादिल नख्वास्ता रुक गई थी मगर कार में बैठी थी। मुलाजिम निगरानी पे खड़े थे। वर्कर्स का हेड आसिफ ऊंची ऊंची हदायत दे रहा था।
सारे में घनी धुंध फैली थी। Datin लाउंज में स्प्रे करवा रही थी। ऐसे में सबको मसरूफ़ पाकर Talia धुंध में फॉग ग्लासेस की मदद से देखती आगे चलती आई। वाईफाई जाम कर दिया था, वो होम अलार्म गार्ड ने खुद ही ऑफ कर दिया था। कहा था ना वो हमें खुद दावत देंगे अब। Talia कान में लगे नन्हे से आले में बोली। ऐसा ही एक आला Datin के कान में भी लगा था। उसने लाउंज के परले कोने से उसे इशारा किया। कोई उस तरफ मुतवज्जे नहीं था। Talia तेज़ी से बेडरूम में घुस आई। अंदर आके उसने ग्लासेस उतारे और गर्दन घुमा के इतराफ़ का जायज़ा लिया। सादा कमरा, सादा पर्दे, खाली दीवारें, बेड साइड टेबल पे रखी एक नन्ही बच्ची की तस्वीर और साथ में मुस्कुराता Fatih। Talia आगे आई और ड्रेसिंग रूम की अलमारियाँ खोली। मर्दाना कपड़े टंगे थे। ये Fatih रामसिल का कमरा था। ब्रेसलेट तो मिसेस Fatih कलाई में पहने रखती हैं, मगर एक एंटीक तोहफ़ा उन्होंने यकीनन अलमारी या लॉकर में रखा होगा। मगर Talia, तुम तो कह रही थी कि Fatih ने तंगू कामिल के बेटे के मुंह पे कह दिया था कि वो सिक्का असली नहीं है। हाँ, असली ना सही, कदीम तो है ना। कोई एंटीक ऐसे फेंक तो नहीं देता और मिसेस असरा जैसी आर्ट कलेक्टर तो बिल्कुल भी नहीं। अब वो जल्दी जल्दी दराज खोल रही थी। मुख्तलिफ खाने चेक किए, फिर आखिरी अलमारी खोली तो देखा सामने कोने में नन्हा सा सेफ नस्ब था। सेफ की हैयत देखकर वो मुस्कुरा दी। आज हमारा अच्छा दिन है बुढ़िया, कान में लगे आले में वो बोली, क्योंकि इतने बड़े लीडर ने अपनी कीमती चीज़ों को छुपाने के लिए सिर्फ एक फायर सेफ का सहारा लिया था। क्या फायर सेफ? दरवाजे के बाहर खड़ी Datin ने हैरत से सरगोशी की, फिर अंदर आते मुलाजिम को देखा तो उस पर बरस पड़ी। तुम बगैर मास्क के अंदर क्या आ रहे हो? कैंसर करवाना है? फेफड़े ख़राब करवाने हैं? जानते हो ये केमिकल कितने नुकसानदेह हैं? मास्क पहन कर आओ। मुलाजिम हड़बड़ा के बाहर भागा। मेरे कान में मत चीखो। अंदर सेफ के सामने घुटनों के बल बैठती Talia ने बुरा मुंह बनाया, फिर अपना नन्हा बैग ज़मीन पर रखा। तजोरियाँ मुख्तलिफ़ तरह की होती हैं। फायर सेफ वो तजोरी होती है जो अगर घर को आग लग जाए तो तजोरी दो तीन घंटे जलती भी रहे तो अंदर की चीज़ें महफूज रहती हैं। ऐसी तजोरियों में लोग कीमती कागजात रखते हैं और उनको खोलना आसान होता है। दूसरी किस्म की तजोरियाँ जो जेवरात या रकम के लिए होती हैं उनको बर्गली सेफ यानी चोरों की तजोरी कहा जाता है। जलती ये भी नहीं है, मगर चोरों के लिए इनको खोलना बहुत कठिन होता है। तुम मकनातीस लाई हो? Datin ने दबी सरगोशी में कहा। Talia सारा ज़ादे राह साथ उठाती है मैडम। उसने मुस्कुरा के बैग से एक सिल्वर रंग का गोल हॉकी पेट्रियर अर्थ मैग्नेट निकाला। वो ऐसा था जैसे दो शामी कबाबों को ऊपर तले मिला के रखा गया हो और उसको एक जराब में डाला। अगर डायरेक्ट मकनातीस लोहे पे रख देती और उसकी उंगली दरमियान में आ जाती तो वो वहीं चिपकी पड़ी होती। फिर जराब में लिपटे मकनातीस को तिजोरी के दरवाजे के ऊपर बाएं कोने पे रखा।
ये सबसे पहला सेफ़ है जिसको खोलना सीखा था मैंने Datin, वो मुस्कुरा के बताने लगी। उसके अंदर जो कुंडा दरवाजे के लॉक को जोड़े हुए है, वो मकनातीस के साथ चिपक जाता है यूँ और उसने मकनातीस आहिस्ता से दाएं तरफ फेरा तो दरवाजे के दूसरी तरफ कुंडा हिलने लगा। चंद सेकंड मजीद लगे और क्लिक की आवाज़ आई। Talia ने तिजोरी पे नस्ब पासवर्ड पैड को ज़ुबान निकाल के दिखाई। हा हा, जब मकनातीस है मेरे पास तो तुम्हारे पासवर्ड को दबाने की ज़रूरत क्या है? और मज़े से दरवाज़ा खोला, वो खुल गया। Fatih रामजिल के फरिश्तों को भी नहीं इल्म होगा कि किसी ने तिजोरी खोली थी। मुस्कुरा के अब वो कागजात बाहर निकालने लगी, फिर अंदर हाथ मारा, मुस्कुराहट गायब हुई। वहाँ कुछ रकम, पासपोर्ट, कागजात वगैरह के सिवा कुछ नहीं था। Talia का चेहरा उतर गया। तिजोरी बंद करके उठी और खुली अलमारी को देखा, फिर भनौएँ सुकेड़ी, सिर्फ मर्दाना कपड़े, टाई, कोट। ये सिर्फ Fatih का कमरा है क्या? वो चौंकी, फिर जल्दी से सब कुछ ठीक करके बाहर आई। लाउंज में वर्कर्स उसी तरह काम कर रहे थे। गहरी धुंध हर सू फैली थी। Datin को इशारा करती वो दूसरे मास्टर बेडरूम में चुपके से दाखिल हुई। दो मुलाजिम सामने ही थे, मगर धुंध के बाइस उसको नहीं देख सकते थे। वाह, क्या आलीशान कमरा था असरा का। ऊंचे मखमली पर्दे, कीमती पेंटिंग्स और आर्ट वर्क। ड्रेसिंग टेबल पे सजी परफ्यूम की बोतलें। सताइशी अंदाज में इधर उधर देखती वो सिंगार मेज़ तक आई और दराज खोले, फिर वार्डरोब खोला, कोई सेफ नहीं था। बेड साइड टेबल चेक की, मगर बेसूद। ठहरो, वहाँ एक रिमोट पड़ा था। ये ब्लाइंड्स के रिमोट जैसा था, एसी का तो नहीं था। Talia ने रिमोट एक पेंटिंग की तरफ बुलंद किया और बटन दबाया। पेंटिंग आहिस्ता से दाएं तरफ हटी और दीवार में खाना नजर आने लगा। अंदर यकीनन सेफ था। वो मुस्कुराई और आगे बढ़ी, मगर जैसे ही वो करीब आई मुस्कुराहट फीकी पड़ी और दिल धक से रह गया। जल्दी करो Talia, Datin उसके कान में शोर डाले हुए थी। Datin, उसको अपनी आवाज़ गहरी खाई से आती सुनाई दी। सेफ मिल गया है मगर मगर ये टी एल थर्टी सेफ है, ग्रुप टू कॉम्बिनेशन लॉक। उसने दरवाजे पे लगे पहिए को छुआ। अगर इसमें ड्रिल से सुराख करूं तो दरवाजे के अंदर शीशे की तह टूट कर उसको मज़ीद मुश्किल तरीके से लॉक कर देगी। मुक्के मारूं तो स्प्रिंग री लॉक हो जाएगा। आरी से काटूं तो एक घंटे बाद दरवाज़ा कटेगा। फिल्मों में तो लोग एक मिनट में खोल लेते हैं Talia. शायद दो चार ऐसे एक्सपर्ट हों दुनिया में, लेकिन अगर मैं लॉक को घुमाकर अंदर पिन्स की आवाज़ सुनते हुए उसका पासवर्ड कॉम्बिनेशन मालूम करने की कोशिश करूं तो उसमें पचहत्तर मिनट लगेंगे, सवा घंटा। इतना वक्त नहीं है हमारे पास। तो फिर? Talia ने रुक कर हसरत भरी निगाह से सेफ को देखा और चंद कदम पीछे हटी। फिर भागो Datin, मैं तुमसे गाड़ी में मिलती हूँ। Datin तेज़ी से बाहर को निकली। चेहरा झुकाए धुंध में चलती वो घर से बाहर निकल आई और सड़क पार की। पार्क तक आई, उनकी कार वहीं खड़ी थी। Datin ने बैठते ही अपना मास्क उतारा और इधर उधर देखा। Talia अभी तक नहीं आई थी। वो कुछ देर इंतज़ार करती रही।
Talia, किधर हो? उसे फ़िक्र हुई। Talia की फंसी फंसी सी आवाज़ सुनाई दी। Datin, वो मुलाजिम आ गया तो मैं अलमारी में छुप गई। वो मुझे अलमारी में लॉक कर गया है। Datin के पैरों तले से ज़मीन निकलने लगी। Talia, Talia, ये कैसे हुआ? Datin, मुझे निकालो, मेरा दम घुट रहा है। ओह, मैं क्या करूं? तुम परेशान ना हो, मैं कुछ करती हूँ। Datin को ठंडे पसीने आने लगे थे। Datin, मुझे निकालो, मुझे सांस नहीं आ रहा। ओह खुदाया, प्लीज़ मुझे बचा लें, मेरा दम्मा ख़राब हो रहा है। Talia, मेरी बच्ची तुम? Datin की आंखों में आंसू आगे वो जल्दी से मास्क पहनने लगी, फिर रुकी। तुम्हें कब से दम्मा हुआ? दो मिनट पहले से। वो उसके कान के इतना करीब चीखी कि Datin उछल पड़ी। Talia हंसती हुई दरवाज़ा खोल के अंदर बैठ रही थी। Datin का मुंह खुला का खुला रह गया था। एसाब शल थे, चंद लम्हे गुजरे और उसकी रंगत सुर्ख पड़ने लगी। तुम? गुस्से के मारे वो बोल नहीं पा रही थी। हा हा हा, और वो हंसती जा रही थी। मैं अलमारी में फंस सकती हूँ क्या? तुम तो रोने वाली होगी हो। उफ, तुम कितनी क्यूट हो Datin पदोका। उसने मोटी औरत के स्याह फूले गाल की चुटकी काटी। Datin ने गुस्से से आंखें रगड़ी और बेबसी से उसे देखा। तुम तुम छोटी हिरनी, तुमने मुझे कितना डराया, अंदाज़ा है तुम्हें? किसी दिन सच में फंसोगी और मैं नहीं आऊंगी। कंचील, यानी कहानियों वाला छोटा हिरन। अच्छा ना, डांटो तो नहीं, वो टोपी उतारते हुए कह रही थी। Datin ने हाँ करके कार स्टार्ट की। अब क्या होगा? प्लान ए के बाद प्लान सी भी बेकार हो गया। बेफिक्र हो, प्लान डी है ना। फिर उसने जेब से एक सुर्ख और गुलाबी कार्ड लहरा के दिखाया। मुझे देर इसलिए हुई क्योंकि मैं मिसेस असरा की नीलामी में अपना ज़बरदस्ती वाला इनविटेशन कार्ड उठाने रुक गई थी। यही है हमारा प्लान डी। और प्लान बी क्या है? Datin को सख्त चिढ़ हुई। Talia के प्लान है, Talia की मर्जी। उसने बेनियाजी से शाने उचकाए। और अगर मुलाजमा ने चेकअप के बाद बताया कि उसको डेंगू नहीं हुआ तो असरा को शक नहीं होगा? Datin अभी तक गुस्से से उसकी गलती निकालना चाह रही थी। अभी दुनिया में मुलाजमों की वो किस्म पैदा नहीं हुई Datin जो मालिक को कहे कि वो बीमार नहीं है। तुम्हें क्या लगता है वो सब सच सच बता के छुट्टी और माली इमदाद लेने का इतना अच्छा मौका गंवा देगी? Datin का गुस्सा हवा होने लगा। ड्राइव करते हुए उसने एक गहरी सांस देकर Talia को देखा। उस वक्त मुझे बहुत बुरी लग रही हो तुम, लेकिन एक बात है, तुम कभी भी मायूस नहीं होती, हार नहीं मानती। एक प्लान ठप हुए तो दूसरा ले आती हो। इतनी हिम्मत कहाँ से लाती हो तुम Talia? पतले और जवान लोगों में बड़ी हिम्मत होती है बुढ़िया, मगर तुम क्या जानो। वो अफसोस से बोली थी और Datin ने चंद मिनट के लिए उससे बात ना करने की कसम उठा ली थी।
के एल पे उस दोपहर फिर से स्याह बादल छा गए थे। बारिश के मोटे मोटे कतरे एकदम से बरसना शुरू हुए और सारी सड़कें जलथल होती गईं। बाज़ारों में फिरते लोगों ने छतरियां तान लीं और साइबान की तरफ दौड़े। ऐसे में ऑफिस का दरवाज़ा खोल के Adam दाखिल हुआ। उसके हाथ में ट्रे थी जिसमें कॉफ़ी का गिलास बंद ढक्कन और स्ट्रॉ से रखा था। ऑफिस में मध्यम बत्तियां जल रही थीं। ब्लाइंड सख्ती से बंद थे। Fatih कंट्रोल चेयर पे बैठा था। कदरे थकान ज़दा पीछे को टेक लगाए, टाई ढीली करके सफ़ेद शर्ट की आस्तीन पीछे मोड़े। वो संजीदा लगता था। सामने एक सफ़ेद बालों वाले साहब बैठे थे। यहाँ से Adam को उनकी पुश्त नज़र आ रही थी। वो खिंकारता हुआ मेज़ तक आया। मेहमान का चेहरा वाज़ेह हुआ। वो Fatih के साथ महवे गुफ्तगू थे। अब्दुल लतीफ़। टीवी पे उसने उनको देख रखा था। नामवर सियासतदान और कारोबारी शख्सियत। एक चोर नज़र उन पर डाले संजीदगी से Adam ने मेज़ पे ट्रे रखी। मेहमान की चाय आई रखी थी। ये Fatih की कॉफ़ी थी जो वो मॉल में एक ख़ास शॉप से लाया था। वो उसके अलावा कहीं की कॉफ़ी नहीं पीता था। इसको फिक्स करो। वो कॉफ़ी रख के मुड़ने ही वाला था कि Fatih ने उंगली से इशारा किया। Adam ने चौंक के उसकी तरफ देखा। एक ऑफिस कैबिनेट का दरवाज़ा गिरा पड़ा था। दरवाजे का जोड़, कब्ज़ा वगैरह सब उखड़ गए थे। राइट सर। वो आगे बढ़ा, फिर रुका। इधर उधर देखा, फिर Fatih की तरफ घूमा। मेख और हथौड़ा होगा इधर सर? वो जो उलझन और उकताहट से गुफ्तगू शुरू करने जा रहा था, इस सवाल पे एक नज़र उठा के Adam को देखा और फिर वापस मेहमान की तरफ मुतवज्जह हुआ। वो एक सख्त नज़र Adam पे घणो पानी डाल गई। वो तेज़ी से बाहर लपका। Fatih के सिक्योरिटी से हथौड़ा मांगा, वहाँ नहीं था। किसी ने बताया किचन में देखे। वो उधर भागा। बहरहाल थोड़ी तगो दो के बाद वो मेखें और पेच कस लिए ऑफिस में दोबारा दाखिल हुआ और बॉस से नज़र मिलाए बगैर टूटी कैबिनेट तक आया और पंजों के बल उसके सामने बैठा। ऐश ने तुम्हें फंसा दिया है Fatih, अब तुम क्या करोगे? कनखियों से वो देख सकता था कि अब्दुल लतीफ़ साहब फिक्रमंदी से कह रहे थे। वो जवाब में कुछ नहीं बोला। खामोशी से एक हाथ गाल तले रखे खिड़की को देखता रहा। हार मान जाओगे सिर्फ पैसों के पीछे? हम पॉलिटिकल फंड फंड रेजिंग कर सकते हैं। अवाम तुम्हारे साथ होंगे। बारिसन नेशनल के ढाई लाख मेंबर्स को हम अप्रोच कर सकते हैं। तुम पार्टी चेयरमैन मुंतखब हो सकते हो। एक आदमी था अरब में, वो गहरी सांस लेकर अब्दुल लतीफ़ की तरफ चेहरा घुमा के कहने लगा। आवाज़ आहिस्ता और थकान ज़दा थी। Adam धीरे धीरे पेच कसने लगा। सर झुकाए, संजीदा सूरत बनाए, मगर कान गुफ्तगू पे लगाए थे। मालदार, इज्जतदार, बावकार। उसका नाम उम, अमरो उमरो था। वो लोगों के साथ बहुत अच्छा था। काबे आने वाले हाजियों के लिए शोरबे में रोटी तोड़ तोड़ के रख छोड़ता, जिसको सब खाते और उसे दुआएं देते थे।
उससे लोगों ने उसका नाम हाशिम रख दिया। रोटी तोड़ने वाला। जो लोग दूसरों की मदद करते हैं और इखलाक के अच्छे होते हैं, उन्हें एक दुनिया अच्छे नामों से याद रखती है। Adam पेच कब्ज़े पे जमाए आहिस्ता से उसे औजार से कस रहा था। ध्यान वहीं था। हाशिम एक दफ़ा मुल्क शाम गया तो रास्ते में मदीना में उसने एक खातून से शादी कर ली। कुछ दिन वहाँ ठहरा और फिर शाम चला गया। इस सफ़र में उसका इंतकाल हो गया। पीछे से बीवी के यहाँ बेटा पैदा हुआ, मगर हाशिम के ख़ानदान वाले उस शादी से वाकिफ़ नहीं थे तो बच्चा माँ के पास पलता रहा। उसके बाल बिल्कुल सफ़ेद से थे, ब्लॉन्ड सुनहरी जैसे, इसलिए उसका नाम शीबा यानी सफ़ेद बालों वाला रखा गया। शीबा दस बारह साल का हुआ तो हाशिम के भाई मुत्तलिब को उसका इल्म हुआ। मुत्तलिब के लिए ये जज्बाती धचका था। वो फ़ौरन मदीना गया और भतीजे को उसकी माँ से इसरार के साथ अपने साथ ले आया। अरब में लोग सफ़र से वापसी पे नौजवान ग़ुलाम ख़रीद के साथ लाया करते थे। मुत्तलिब जिस वक्त शीबा के साथ मक्का में दाखिल हुआ तो लोगों ने समझा कि वो नया ग़ुलाम ख़रीद कर लाया है, तो वो उस लड़के को अब्दुल मुत्तलिब पुकारने लगे, यानी मुत्तलिब का ग़ुलाम। मुत्तलिब ने क्लियर कर दिया कि ये मेरा भतीजा है, मगर शीबा का नाम उस दिन से अब्दुल मुत्तलिब पड़ गया और आज तक हम उनको उसी नाम से जानते हैं। मगर मैं तुम्हें ये किस्सा क्यों सुना रहा हूँ, ठहरो। अब्दुल लतीफ़ साहब ने पहलू बदला तो Fatih ने हाथ से इशारा करके उन्हें ठहरने को कहा और उसी संजीदगी से बात जारी रखी। Adam के कान भी वहीं लगे थे। अब्दुल मुत्तलिब मक्का के आला और मुअज़्ज़िज़ ख़ानदान में से थे। अगर तुम उन लोगों की तारीख़ पढ़ो तो देखोगे कि ये बहुत ऊंचे अखलाक के अजीम लोग थे, बावकार, बहादुर और जरी। ये हमारी तरह छोटे छोटे मुफादात के पीछे बड़े बड़े समझौते नहीं करते थे। ये दौलत और कीमती चीज़ों के अंबार अपने गिर्द लगा के ख़ुद को उनका ग़ुलाम नहीं बनाते थे। अब्दुल लतीफ़ ये आज़ाद लोग थे। ये अपने जज्बात अपनी आस्तीन पे पहन के रखते थे। अब्दुल मुत्तलिब की मक्का में बहुत इज़्ज़त और नामवरी थी। वो बहुत अच्छे इंसान थे, खूबसूरत, नडर और दिल के सच्चे। उनको एक रात ख्वाब में किसी की आवाज़ आई कि जमज़म का कुआं खोदो। वो उठे तो देखा वहाँ कोई नहीं था, वो अकेले थे। वो सांस लेने को ठहरा। Adam के हाथ रुक चुके थे। वो बिल्कुल दम साधे सुन रहा था। गर्दन के पीछे के बाल खड़े हो चुके थे। जमज़म का कुआं कई सदियां पहले बनु जुरहम ने मक्का छोड़ते वक्त दफन कर दिया था और साथ उन्होंने काबा के सोने के दो हिरन, कदीम तलवारें, ज़रहीं वगैरह भी उसमें दफन की थीं। ये सब नेशनल ट्रेजर था, मगर अब्दुल मुत्तलिब को समझ नहीं आ सका कि वो उसको कैसे खोदें। अगली रात उन्होंने फिर ख्वाब में देखा कि कोई उनसे कह रहा है, जमज़म का कुआं खोदो, तुम उसे खोद के नहीं पछताओगे।
ये तुम्हारे आबाओ अजदाद की तरफ से तुम्हारा तोहफ़ा है। ये ना कभी सूखेगा, ना इसका पानी कम होगा। ये हाजियों की प्यास बुझाने को काफ़ी होगा। अब्दुल मुत्तलिब ने पूछा कि ये कहाँ है तो जवाब मिला, टीले के पास जहाँ कौवा चोंच से ज़मीन पे दस्तक दे रहा है। अगली सुबह वो अपने अकलौते बेटे हारिस के साथ काबे की तरफ गए। करीबी टीले पे एक कौवा उड़ता हुआ आया और ज़मीन पे चोंच रगड़ने लगा। दोनों बाप बेटे ने कुदालें थामी और उस जगह को खोदने लगे। यूं सदियों से दफन कुआं दरियाफ्त हो गया, ख़जाना भी मिल गया, मगर दूसरे लोग इकट्ठे होने लगे। उन्होंने कहा कि इसमें हमारा भी हिस्सा है, मगर अब्दुल मुत्तलिब का कहना था कि यह हमारा है, इसे हमने ढूंढा है। वो लोग लड़ाई के लिए तैयार हो गए। अब्दुल मुत्तलिब वहाँ अकेले थे और उनका एक ही बेटा था। उस वक्त उनको अपना आप बहुत कमज़ोर लगा और गो के बाद में उनको सारा ख़जाना और कुएं में से हिस्सा मिल ही गया, लेकिन उस मौके पे उन्होंने दुआ मांगी थी कि अगर अल्लाह मुझे दस बेटे दे तो मैं एक को काबे के पास कुर्बान कर दूंगा। उनके मर्तबे का सरदार, एक बहादुर आदमी, एक जुर्रतमंद लीडर, वो सिर्फ एक चीज़ के बलबूते पे उनका मुकाबला कर सकता था, अपने ख़ानदान की ताकत, और कुछ नहीं। हम तब तक किसी जंग में नहीं जा सकते अब्दुल लतीफ़, जब तक हमारा ख़ानदान हमारे साथ ना खड़ा हो। अगर हम उनको कन्विंस ना कर सकें, हम जीत सकते हैं। अगर वो साथ छोड़ दें तो चीज़ें ज़्यादा मुश्किल हो जाती हैं। उसकी आवाज़ में तकलीफ़ सिमट आई थी। Adam बिल्कुल शल सा बैठा था। उसने बॉस को इतने दुख से बात करते पहली दफ़ा सुना था। मैं इस इंतखाब में तब तक नहीं जा सकता जब तक असरा और बच्चे मेरे साथ ना हों। मैं पैसे की कमी से नहीं डरता, लेकिन इतने साल मैंने मलेशिया के लिए जदोजहद की, दुख उठाए, कुर्बानियाँ दी। उसने एक नज़र उस फ़ोटो फ्रेम पे डाली जो मेज़ पे रखा था। नन्ही सी मुस्कुराती बच्ची। Fatih की आंखों में तकलीफ़ उभरी। हर बात के इख्तिताम पे मैं यही सोचता था कि कभी तो अल्लाह मुझे हर चीज़ के लिए कॉम्पनसेट करेगा, लेकिन अब ऐश चाहता है कि मैं अपने ख्वाब से दस्तबरदार हो जाऊं, तो क्या वो इतने साल बेमुसर्रफ गए? उन सारी कुर्बानियों को मैं ज़ाया कर दूं? ख्वाब तो बच्चों की तरह होते हैं, हम उनको अपने साथ बड़ा करते हैं, लेकिन मेरे ख्वाब शायद बूढ़े हो गए हैं। Adam ने आखिरी पेच कसा और सामान उठा के उठ गया। दरवाजे खोलते हुए उसने सुना कि अब्दुल लतीफ़ कह रहे थे, असरा को कन्विंस किया जा सकता है, मैं अगर। उसने बाहर आकर दरवाज़ा बंद किया तो आवाज़ों का रास्ता रुक गया। वो वहीं सिक्योरिटी के कैबिन के आगे मुंतज़िर अफराद के पीछे सोफे पे बैठा और मोबाइल निकाल के अपनी माँ को कॉल मिलाई। जैसे ही उसने फ़ोन उठाया, Adam गहरी सांस देकर नज़रें झुकाए कहने लगा, तुम सही कहती थी माँ, मुझे Fatih रामजिल के दिल से खिदमत करनी है। वफादारी, सच्चाई और अमानत का आजकल कोई मोल नहीं होता। और पता है क्या, अब मैं भी ज़िंदगी में कुछ बनना चाहता हूँ, बड़ा आदमी, ऊंचे ख्वाब, ऊंचे मकसद रखने वाला। मुझे अपने आप को किसी बामकसद काम के लिए इस्तेमाल करना है। और वो जो आंखों में नए नए ख्वाब सजाए कह रहा था, एकदम उसके जूते पे किसी ने बूट रखा तो वो बिलबिला के खड़ा हुआ और मोबाइल नीचे किया। सामने सिक्योरिटी खड़ा उसे घूर रहा था। क्या हुआ सर? वो बौखलाया। तुम्हें अब तक बर्दाश्त कर रहा हूँ मैं, लेकिन ये जो तुम ओवर स्मार्ट बन के Fatih साहब के आगे पीछे फिरने की कोशिश कर रहे हो, अब्दुल्ला की नौकरी हथियाना चाहते हो तुम क्या? हाँ? नहीं सर, आपको गलत फहमी। वो हकलाया, मगर उसने गुस्सीली नज़रों से उसे घूरते हुए बूट से उसका अंगूठा मज़ीद ज़ोर से दबाया। उस ऑफिस में बहुत से आए और बहुत से गए। जो आता है ताकत का ख्वाब लेकर आता है और मैं उसे मक्खी की तरह निकाल फेंकता हूँ। इसलिए लंबे लंबे ख्वाब मत देखो, अपने गिने चुने दिन पूरे करो और सच से ज़्यादा फ्रैंक ना हो, वरना अभी अब्दुल्ला को कॉल करके बता दूंगा कि तुम इसकी नौकरी हथियाने की कोशिश कर रहे हो। वो तुम्हारी जान ले लेगा, समझ में आया? जी सर, Adam ने निगाहें झुका दी। अब मुझसे माफ़ी मांगो, नौजवान सिक्योरिटी उसे इसी तरह घूरते हुए चबा चबा के बोला तो Adam ने गुलाबी पड़ती आंखें उठाईं। सॉरी सर, अब ऐसा नहीं होगा। हम्म। वो हंकार भर के मुड़ा और बूट उसके पैर से हटा दिया। Adam ने फ़ोन ऊपर करके देखा, कॉल अभी तक मिली हुई थी और माँ यकीनन खामोशी से सुन रही थी। उसने फ़ोन कान से लगाया तो वो खुद से ही कहने लगी, लोगों की तनकीद ना हो तो कोई आगे बढ़ ही ना सके। तुम देखना, अल्लाह तुम्हें दोहरा बख्त लगाएगा Adam. तुम एक दिन दुनिया पे हुकूमत करोगे। ये तुम्हारी माँ की दुआ है। उसने जवाब नहीं दिया और फ़ोन बंद कर दिया। वो जानता था वो सिर्फ उसका दिल रखने के लिए कह रही हैं, वरना आजकल के दौर में सोने के हिरन और जमजम के कुएं किसे मिलते थे। उसने देखा कि वो कीचड़ आलूद ज़मीन थी। वो दोनों आमने सामने बैठे थे, चार पांच दरख्तों में घिरे हुए। बारिश तड़ातड़ बरस रही थी। वो दरख्त से टेक लगाए अकड़ों बैठा था और उससे पुतलियां सकेड़ के चुभती नज़रों से देख रहा था। वो सामने कीचड़ पे बैठी थी, उसके मुंह पे मिट्टी लगी थी, उलझे सुनहरी बाल गर्द आलूद थे, चेहरे पे जख्म के निशान थे, कपड़े फटे पुराने थे। वो भी Fatih को उन्हीं नज़रों से देख रही थी और बाजों में कुछ पकड़े बैठी थी। एक नन्हा हिरन था वो। वो उसको अपने बाजों में ज़बरदस्ती जकड़े हुए थी। हिरन कसमसा रहा था, फड़फड़ा रहा था, मगर Talia ने अपना कीचड़ आलूद पाँव उस जानवर की गर्दन पे रखा हुआ था।
आपने मुझसे पूछा था, याद है? वो नज़रें उस पर जमाए कीचड़ पे रखा चाकू उठाते हुए गराई थी कि ताशा, तुम्हारे टैलेंट क्या है? तुम्हारी ज़िंदगी में कामयाबियाँ क्या हैं? तुम्हें क्या आता है? वो एक एक लफ्ज़ चबा चबा के अदा कर रही थी। चाकू अब हिरन की गर्दन से लगा लिया था, नज़रें Fatih के चेहरे पे मरकूज थीं। मुझे ये आता है। और साथ ही चाकू तेज़ी से हिरन की गर्दन में घोंप दिया। मासूम जानवर चिल्लाया, तड़पा, खून के ताज़ा छींटे Fatih के चेहरे और शर्ट पे आ गिरे। उसने आंखें बंद करनी और सर झटका, बोला कुछ नहीं। हिरन तड़प रहा था, खून बह रहा था, उसके कपड़े, ज़मीन सुर्ख खून से रंगीन होती जा रही थी। वो एक झटके से उठ बैठी, घबरा के इधर उधर देखा। बेडरूम तारीक था, वो अकेली थी, एसी चल रहा था और आरामदेह ठंडे माहौल में सुकून ही सुकून था। मगर उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था, सारा जिस्म पसीने में नहाया हुआ था, बाल तक गीले हो गए थे। वो तेज़ी से बिस्तर से उतरी और लैंप जलाया। जर्द रोशनी तारीकी में घुल के कमरे को नीम रोशन कर गई। उसने बेख्तियार अपने हाथ देखे, अपने कपड़े झाड़े। कोई खून, कोई जानवर, कुछ भी तो नहीं था। Talia ने सर हाथों में गिरा लिया और बेड किनारे बैठती चली गई। ऐसा पहली दफ़ा हुआ था, ऐसे भयानक खौफजदा करने वाले ख्वाब वो पहले नहीं देखा करती थी। उसे उनसे कभी डर नहीं लगा था, फिर अब क्या हो रहा था? आर्ट गैलरी में उस शाम अपनी मरमरी राहदारियों के साथ चमकती हुई दिखाई देती थी। दूर दूर तक दीवारों पर आवेज़ां पेंटिंग्स, शीशे के चौखटों में नुमाइश के लिए लगाए गए नवादरात। बड़े हॉल नुमा कमरे की छत दो मंजिलें ऊपर थी। किसी शॉपिंग मॉल की तरह फर्श पे खड़े होकर गर्दन उठाओ तो ऊपरी दोनों मंजिलों की चौकोर बालकनियाँ और उनमें टहलते लोग साफ दिखाई देते थे। स्याह और आर्ट के कदरदान रुक रुक कर नुमाइशी शय पारे देख रहे थे। ऐसे में ऊपरी मंजिल पे कॉर्नर ऑफिस के अंदर खुशगवार माहौल में पेंटिंग जारी थी। कंट्रोल चेयर पे असरा महदूद बैठी थी, माथे पे कटे बाल सामने की और बाकी को फ्रांसीसी जूड़े में गूंदे। उसने स्कर्ट के ऊपर ग्रे मिनी कोट पहन रखा था। बड़ी भूरी आंखों में मुस्कुराहट लिए वो हाथ बाहम मिलाए आगे को होकर बैठी कह रही थी, मैं आपकी इस अनायत की जितनी कदर करूं कम है। हम इस पेंटिंग को नीलामी में रखेंगे और इससे हासिल होने वाली रकम का चौथा हिस्सा खैराती इदारों को भेजा जाएगा। अल्लाह आपसे कबूल करे। सामने हबशी सूरत सूट में मलबूस लंबा तड़ंगा आदमी बैठा था जिसकी फ्रेंच दाढ़ी थी और उसके आगे पीछे तीन चार अफराद बैठे थे। उनमें से एक अशर भी था। वो बस मुस्कुरा के सारी कार्रवाई देख रहा था। असरा की सिक्योरिटी असरा के पीछे मुस्तैद सी खड़ी थी और मेज़ पे एक बड़ा सा लकड़ी का डब्बा रखा था जिसके अंदर फ्रेम में यकीनन एक पेंटिंग थी। नवाजिश मैम।
वो सर को खम देकर मुस्कुरा के बोला था, ये पेंटिंग हमारे ख़ानदान में पिछले सत्तर साल से मौजूद है। तमाम लीगल डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको दे दिए हैं। स्पॉइलम यानी चीनी पेंटर। स्पॉइलम अमूमन चीनी और मगरबी ताजरों के पोर्ट्रेट बनाता था, मगर उसका ये काम ज़ख्मी हिरन उसके दूसरे तमाम काम से मुख्तलिफ है। पीछे खड़े गार्ड ने झुक के डब्बे का ढक्कन हटाया तो असरा कुर्सी से उठ खड़ी हुई। तमाम बैठे हुए अफराद भी उठ गए। पेंटिंग एक दरख्त की थी जिसके तने के साथ एक हिरन गिरा पड़ा था। उसकी गर्दन से खून बह रहा था और उसकी आंखें आसमान पे जमी थीं। उन आंखों की यासीत, उनका कर्ब। असरा ने सताइश से गहरी सांस दी और होले से पेंटिंग के शीशे को छुआ। संपाइलम की सबसे मज़ेदार बात ये थी वो कि वो रिवर्स ग्लास पेंटिंग करना जानता था। उस ज़माने में अठारहवीं सदी में सिर्फ मगरबी पेंटर्स उसमें महारत रखते थे। शीशे पे उल्टी तस्वीर बनाना और फिर उसको सीधा करना। सुबहान अल्लाह, वो तहसीन से कह रही थी। फिर उसने सर उठाया और मुस्कुरा के मेहमानों को देखा। मैं Fatih के लिए माजरत ख्वाह हूँ। वो यकीनन ट्रैफिक में फंस गया होगा, वरना वो पहुंच जाता। उसने वादा किया था। फिर वो ज़रा ठहरी। अगर आप थोड़ी देर ठहर जाएं तो। मेरी शदीद ख्वाहिश थी, मगर कुछ काम ऐसे आन पड़े हैं कि मुझे जाना पड़ेगा। मगर आप ये ना समझिएगा कि ये तोहफ़ा किसी मतलब के लिए है। वो खफीफ सा हो के बोला तो वो मुस्कुरा दी। बिल्कुल भी नहीं। अशर की मुस्कुराहट गहरी हुई। चंद मिनट बाद जब तमाम मेहमान जा चुके तो असर वापस कुर्सी पे बैठी और बेनियाजी से सिक्योरिटी को इशारा किया, एक्सपर्ट्स को बुलाओ, वो आए तो मैं उस काम से फारिग हो जाऊं। जेन्युइन है तो हम इसको रखें, वरना फेंक दें। एहसान साहब और रज़ाक साहब बाहर इंतज़ार करें हैं। और अब्दुल halim साहब, उनको नहीं बुलाया? नहीं, अब्दुल halim साहब और मुल्क से बाहर हैं, सिर्फ यही दस्तयाब थे। ठीक है, उनको बुलाओ। उसने नखूद से हाथ का इशारा किया और फ़ोन को देखने लगी। सिक्योरिटी झट से बाहर निकल गई। Fatih कभी मेरा मान नहीं रख सकता, वो बेबसी भरे गुस्से से अशर से बोली तो वो नरमी से उसे तसल्ली देने लगा। काका, अच्छा हुआ कि अबंग नहीं आया, वरना शायद उनकी शान में साफ गोई से कुछ ऐसा कह देता कि उल्टा हमें उनको दो चार इंटिक्स दे के बात ख़त्म करनी पड़ती। उसके अंदाज पे वो बेसाख्ता हंस दी। चंद मील दूर halim के बंगले पे वो सुबह ताज़ा फूलों की खुशबू में रची बसी जलवा गर हुई थी और लाउंज में Datin ने महकते गुलाब ला कर रखे थे जिन्होंने सारे घर को महका दिया था। और ख़ुद वो ओपन किचन में खड़ी खाना बना रही थी। Talia लाउंज के बड़े सोफे पे बैठी बाल बांधे पैर ऊपर किए रिमोट से चैनल बदले जा रही थी। तुम डिस्टर्ब हो? हम्म। उसने उदासी से हंकार उभरा। यासीत भरी नज़रें स्क्रीन पे जमी थी, चेहरा जर्द लगता था। मैंने ख्वाब में देखा वो मेरे सामने बैठा है और मैंने उसके देखते ही देखते एक हिरन को ज़िबा कर डाला। Datin के हाथ से डोई छूट गई। हड़बड़ा के वो पलटी और बेयकीनी से उसे देखा।
हिरन को ज़िबा? फिर उसने झरझरी ली। शुरू शुरू में जब मैं मुर्गियाँ पालती थी तो तुम एक आध को ज़िबा कर लेती थी, मगर हिरन? मुझे ये सब चीज़ें आती हैं Datin, खंजर का इस्तेमाल, गन का इस्तेमाल, हाथों का इस्तेमाल, मगर मैं इस तरह किसी मासूम जानवर को नहीं मार सकती। उसने सर झटका, फिर चौंकी। और वो मुझे ताशा कह रहा था। साशा? Datin को लगा उससे सुनने में गलत फहमी हुई है। वो साशा के नाम से एक आईडी है ना तुम्हारे पास? नहीं Datin, उसने मुझे ताशा कहा, बल्कि मैंने खुद उसे बताया कि उसने मुझे ये कहकर कुछ पूछा था। खैर, उसने सर झटका। मैंने उसे हिरन ज़िबा करके बताया कि ये मेरा टैलेंट है, मगर ये क्या बात हुई? ख्वाब तो अलामती होते हैं ना, तो फिर ये सब क्या था? वो उलझी हुई थी। तुम्हारा टैलेंट क्या है? इस सवाल पे उसका चेहरा ज़ख्मी सा हो गया। लोगों को धोखा देकर पैसे बटोरना और चोरियां करना। वो तल्ख हुई। मगर इसके अलावा तुम एक अच्छी आर्टिस्ट भी हो, आर्ट की पहचान है तुम्हें। अगर तुम ये किसी यूनिवर्सिटी में या किसी आर्ट म्यूज़ियम में बतौर एक्सपर्ट काम करो तो बहुत पैसे बना सकती हो। You know, असली और नकली आर्ट की तस्दीक बहुत कठिन काम है। जाने दो, इसका मेरे ख्वाब से क्या ताल्लुक। खैर, आज हम प्लान डी की तरफ आएंगे। उसने रिमोट से टीवी बंद किया और तमाम उलझनों को गोया झटक के मुकम्मल तौर पर Datin की तरफ मुतवज्जह हुई। मिसेज़ यास्मीन और मिसेज़ फौजिया किस वक्त गैलरी जाएंगी? मैंने तुम्हारे नंबर से उन दोनों को मैसेज करके आज शाम कहा था, मगर Talia। Datin पैन ढक के सामने आई और फिक्रमंदी से उसे देखा। तुम उनके साथ गैलरी जाओगी और तो वो वहाँ किसी को भी बता देंगी कि तुम Talia मुराद हो। हाँ, तो वो किस Talia मुराद को जानती हैं? अमीर कबीर सोशलाइट और आर्ट की कदरदान Talia को जानती हैं ना वो। उनको ये तो नहीं मालूम कि मेरा असल ज़रिया आमदनी क्या है और मैंने जिन इलाकों में वेट्रेस या नौकरानी बन के काम किया है वो यहाँ से काफ़ी दूर हैं और वो अपर मिडिल क्लास है। Talia मुराद हाई एलीट में मूव करने वाली लड़की है जिसके बाल सुनहरी हैं और जिस जो सिर्फ डिज़ाइनर डायमंड्स पहनती है। यही तो मैं कह रही हूँ कि मिसेस असरा से ब्रेसलेट चुराने के लिए तुमने अगर ग्रिफ्टर ही बनना है तो कोई और रूप धार लो। थीफ वो चोर है जो खामोशी से माल चुरा के ले जाता है और ग्रिफ्टर वो ठग होता है जो कोई किरदार अपना के भेस बदल के किसी के पास जाता है और अपनी चर्ब ज़ुबानी से उनसे मतलूबा माल लूटता है, जैसे बिजनेस इन्वेस्टमेंट का झांसा देना वगैरह। मैं कभी ग्रिफ्टिंग नहीं करती Datin, वो तुम करती हो। मेरा चेहरा केएल के उस इलाके में एक अमीर सोशलाइट के तौर पे मशहूर है जो अपने बाप की दौलत खर्च कर रही है। मैं नहीं चाहती कि कल को जब मैं ये काम छोड़ूं तो कोई मुझे पहचान ले। अभी तक Talia ने किसी के साथ ग्रिफ्टिंग नहीं की। वो बेफिक्र थी जैसे बरसती बारिश में कोई खुले आसमान तले खुशबाश मराकबे में बैठा हो। मगर तुमने नौकरानी का रोल अदा करने के लिए ये नाम इस्तेमाल किया था Talia।
मुझे अच्छा लग रहा था अपने नाम के साथ वो अच्छे अलकाबात सुनना, मगर उसमें मेरा हुलिया बिल्कुल मुख्तलिफ था और अब भी मैं साशा या कुछ और बन के नहीं जाऊंगी, मैं Talia मुराद ही बन के जाऊंगी। वो मुतमईन बैठी थी, मगर Datin ने उसी बेचैनी से उसे देखा। तुमने मिसिज असरा को जूस सर्व किया था, अगर उसने पहचान लिया? ओ Datin, हम रोज़ रेस्टोरेंट में दर्जनों वेटर्स को देखते हैं। एक दो सेकंड के लिए एक ही यूनिफॉर्म में मलबूस एक उम्र की तीन चार लड़कियों को देखकर कोई बाद में नहीं पहचान सकता। असरा दिन में दस जगहों पे जाती हैं और उन्होंने मुझे देखा ज़रूर था, नज़र नहीं मिलाई थी। किसी को भी मैं याद नहीं होंगी। लाइट्स भी डिम थी। रहे उनके मुलाजिम तो वो कोई इतने ज़हीन फ़तीन अकाबी नज़रों के मालिक नहीं थे कि मुझे पहचान ले। वो हाथ हिलाते हुए बात करती थी जैसे हवाओं में अनदेखे ताल छेड़ रही हो, जैसे कोई जादूगर सारे जादू बखेर के हर चीज़ तय किए बैठा हो। तो अब तुम बाकायदा असरा से मिलने जा रही हो, मगर तुम क्या कहोगी? Talia के चेहरे पे आसूदा सी मुस्कुराहट बिखर गई और वो पैर नीचे उतारती उठ खड़ी हुई। मैंने कुछ नहीं कहना, जो कहना है मेरे डायमंड्स ने कहना है। तुम खाना बनाओ, मैं बाल टाई करके वापस Talia मुराद बन जाऊं। और पैरों में चप्पल घुसेड़ती सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई। पीछे देगची में तलने की खुशबू आने लगी तो Datin हड़बड़ा के उस तरफ लपकी। एक्सपर्ट्स पेंटिंग की तस्दीक करके जा चुके थे और अब असरा और अशर ऑफिस के बाहर बालकनी में खड़े थे। ये गोल बालकनी थी, दरमियान में खला था जहां से नीचे का मरमरी हॉल और उसमें टहलते लोग साफ दिखाई देते थे। रंग बिरंगी लड़कियां, लड़के, बेफिक्र लोग। शुक्रिया ऐश, तुमने आज मेरे लिए इतना वक्त निकाला। वो उसकी ममनून हुई तो ऐश ने मुस्कुराते हुए उसके कंधों के गिर्द बाजू फैला लिया। मैं तुम्हारा भाई हूँ काका, कैसी बातें करती हो? शादी कर लो ऐश। वो उसके अंदाज पे मोहब्बत से बोली तो वो हल्का सा हंस दिया। जितना तुम मजबूर कर रही हो मैं वाकई इस बारे में सोचने लगा हूँ। वो दोनों बालकनी की रेलिंग के साथ आमने सामने खड़े थे। तुम्हारी बात ने मेरा मान बढ़ा दिया है। असरा का चेहरा खुशी से दमकने लगा। कोई ढूंढ रखी है तो मुझे मिलवा दो उससे, मैं अमेरिका जाने से कबल तुम्हारी ये खुशी देखना चाहती हूँ। नहीं काका। उसने तासुब से सर झटका और नीचे हॉल में चलते फिरते लोगों को देखने लगा। मेरे हल्का अहबाब में नामुकम्मल लड़कियां हैं, जो हसीन है उसमें वकार नहीं है, जिसमें वकार है उसका ख़ानदान आला नहीं है, जिसमें ये सब कुछ है वो ज़हीन नहीं है। अगर अशर महमूद किसी लड़की को मुल्क की फर्स्ट लेडी बनाएगा तो उसको परफेक्ट होना चाहिए। अच्छा, मसलन उसको किस तरह परफेक्ट होना चाहिए? असरा मोहब्बत और दिलचस्पी से उसको देख के छेड़ने लगी।
उसको वो आम से अंदाज में बात का आगाज़ करने लगा, मगर फिर ठहर गया। नज़र नीचे हॉल के दरवाजे से अंदर आती तीन लड़कियों पे पड़ी। उनमें से दो उमरा के किसी ख़ानदान की नक्सक से तैयार मामूली शक्ल की लगती थी और तीसरी, वो लम्हे भर को बिल्कुल मबहूत हो गया। उसको, उसने नज़रें उस पर टिकाई अल्फाज जोड़ने चाहे। उसको मुनफरिद होना चाहिए। वो पैर तक आती सफ़ेद स्कर्ट और सफ़ेद ब्लाउज में मलबूस थी। जल परी का सा लिबास, बिल्कुल सफ़ेद, कंधों पे छोटा सा सुर्ख मिनी कोट पहन रखा था और वो बेहद हसीन हो। उसके सीधे सुनहरी बाल थोड़े से नीचे तक आते थे, गोरी सुर्ख रंगत से आंखें। वो साथ वाली खातून की बात पे मुस्कुरा रही थी और गाल में डिम्पल पड़ रहा था। और काफ़ी दौलतमंद भी हो। लड़की ने कानों में मोटे मोटे नाजुक से सुर्ख याकूत जड़े इयररिंग्स पहन रखे थे और यहाँ से भी वो देख सकता था कि उसकी उंगली में मोटे से हीरे वाली अंगूठी थी, कोहनी पे सफ़ेद हैंडबैग टिका था और उसके हर अंदाज से उसके आला ख़ानदान का पता चलता हो। रेगल रेगल सी लड़की हो वो। उसके साथ वाली ख़वातीन खुशगपियाँ करती आगे बढ़ गई, मगर वो पहली पेंटिंग के सामने खड़ी होगी और इर्द गिर्द से बेनियाज पूरी तवज्जो से उस आर्ट को देखने लगी। और ज़हीन भी हो। वो पहली पेंटिंग के सामने से जल्दी हट गई, अलबत्ता अगली के सामने ठहर गई। लबों पे मुस्कुराहट आई। अशर ने देखा वो आम को नज़रअंदाज करके ख़ास और कदीम के सामने रुकी थी, किसी खूबसूरत और ज़हीन हिरनी की तरह। तुम इसको जानते हो? असरा ने उसके करीब होकर सरगोशी की तो उसने चौंक के असरा को देखा, फिर ज़रा हुज्जल हुआ। ओहो काका, मैं तो यूं ही एक बात कर रहा था। अगर तुम्हें वो पसंद आ गई है तो मुझे बताओ। वो मुस्कुराहट दबा कर बोली थी। अशर हल्के से हंस दिया, फिर वो दोबारा नीचे देखा। वो अभी तक उस पेंटिंग को देख रही थी। वैसे कौन है ये काका? असरा ने शाने उचका दिए। मैं तो नहीं जानती, तुम खुद पूछ लो। अशर ने दूर खड़ी सिक्योरिटी को चुटकी से इधर आने का इशारा किया, वो फ़ौरन दौड़ी चली आई। ये लड़की कौन है सफ़ेद लिबास और सुर्ख मिनी कोट वाली? मालूम करके दो। संजीदा सूरत बना के उसने सपाट अंदाज में हुक्म दिया तो वो फ़ौरन यस सर कहती सीढ़ियों की तरफ दौड़ी। गैलरी के बाहर एक कॉफ़ी शॉप के बरामदे में छतरी तले बैठी Datin गर्मा गर्म कॉफ़ी पी रही थी। बारिश अभी थमी थी और मौसम ठंडा हो गया था। साथ ही वो कान में लगे नन्हे टुकड़े को दबा के कह रही थी, और तुम्हें क्यों लगता है कि तुम असरा से मुलाकात कर लोगी? अंदर पेंटिंग के सामने खड़ी Talia ने होंठों की कम से कम जंबिश के साथ जवाब दिया, क्योंकि मेरे डायमंड्स उसे मतवज्जे कर लेंगे। वो अभी भी ऊपर खड़ी मुझे ही देख रही है, साथ उसका भाई भी है।
बस खुदा करे उसने उस सिंगापुरी ताजिर की बीवी को कभी ये याकूती सेट पहने ना देखा हो जिससे हमने ये चुराया था। खुदा की कसम Datin, अगर तुमने मुझे इस सिचुएशन में हंसाने की कोशिश की तो मैं तुम्हारा खाना पीना बंद कर दूंगी। वो बदवक्त मुस्कुराहट दबा के बोली थी और तीर निशाने पे लगा। असरा की सिक्योरिटी मिसेस यास्मीन के साथ खुद बुद करती नज़र आ रही है, यकीनन मेरा ही पूछ रही होगी। और मिसेस यास्मीन मासूम सी है, जो इम्प्रेशन मैंने बना रखा है उसको बढ़ा चढ़ा के बताएगी। वो कनखियों से उन दोनों को देखते हुए कह रही थी, नज़रें पेंटिंग पे जमी थीं। फिर जैसे उसने देखा कि यास्मीन खामोश हुई है और सिक्योरिटी सर हिला के मुड़ने को है, वो एकदम घूमी और चंद कदम चल के उनके करीब आई। सुनो, तुम तुम यहाँ काम करती हो? संजीदगी से उसे मुखातिब किया तो सिक्योरिटी ने पहले यास्मीन को देखा जो अपनी जगह हुज्जल हुई थी, फिर Talia को। जी। मुझे ये पेंटिंग ख़रीदनी है, अभी इसी वक्त। उसके अंदाज में एक शाहाना पन सा था। ये तो काफ़ी आ वो हकलाई, कीमती है और इस तरह इनको बेचा नहीं जाता, लेकिन। कीमत का मसला नहीं है, मैं हर कीमत अदा करने के लिए तैयार हूँ। Talia ने उसी शाहाना अंदाज में हाथ जला के जैसे उसके खदशे को रद्द किया। मुतालका ऑफिसर को मेरे पास भेजो, मुझे ये अभी चाहिए। और बेनियाजी से वापस पलट कर उसी पेंटिंग के पास जा खड़ी हुई। वो अब कुछ मरऊब, कुछ कंफ्यूज सी वापस ऊपर भागी। उसका नाम Talia मुराद है। बाप मरते वक्त लंबी चौड़ी जायदाद छोड़ गया था। उसने चंद नामवर कंपनीज में इन्वेस्टमेंट कर रखी है और उन शेयर्स की खरीदो फरोख्त के मुनाफे से काफ़ी आसूदा ज़िंदगी गुजारी है। सिक्योरिटी अब दोनों के साथ खड़ी धीमी आवाज़ में बता रही थी। अशर की नज़रें नीचे हॉल पे जमी थी जहां वो उस जानिब कमर किए पेंटिंग के मुताले में महू थी। असरा सीने पे बाजू लपेटे बिना किसी तासुर के सुनती रही। ये एक सोशलाइट है। ऐसी औरतें जो बेपनाह दौलत होने के बायस सारा वक्त पार्टीज़ और फंक्शंस अटेंड करने में गुजारती हैं। मुख्तलिफ चैरिटी इन्वेस्ट में भारी डोनेशन भी देती रही है। आर्ट कलेक्टर है और मैम, वो खिंकारी। वो उस पेंटिंग को ख़रीदना चाहती है। उस पेंटिंग को? असरा ने बाजू गिराए और ताज्जुब से अबरू उठाया। लैंगमे की उस पेंटिंग को वो ख़रीदना चाहती है? उसको इसकी कीमत मालूम भी है? बेच दो। अशर ने इत्मीनान से असरा की आंखों में देखा और धीमा सा बोला, उसको जो चाहिए उसको फ़रोख्त कर दो काका। असरा ने एक नज़र अशर को देखा और दूसरी नज़र नीचे खड़ी लड़की पे डाली जो अब गर्दन तिरछी करके पेंटिंग को बगौर देख रही थी। फिर गहरी सांस दी और तहक्कुम से बोली, इसे ऊपर बुलाओ। सिक्योरिटी ने जब Talia के करीब आकर ये पैगाम दिया तो वो चौंकी, फिर घूम के ऊपर देखा। दोनों बहन भाई वहां खड़े थे मगर बज़ाहिर आपस में बातचीत कर रहे थे। Talia उसी संजीदगी से सिक्योरिटी के पीछे चल दी। कान में Datin की महसूस आवाज़ गूंजी।
तीर निशाने पे लग चुका है। असरा से हाथ मिलाना और उसके हाथ से ब्रेसलेट उतार लेना। हाय, मुझे वो वक्त आ, याद आ गया जब हम गरीब थे और केएल के बाज़ारों में औरतों से टकरा के माजरत करते उनके जेवर उतार लेते थे। ये भी वैसे एक आर्ट है Talia, इतनी एहतियात और नज़ाकत से किसी के हाथ से जेवर उतारना कि उसे महसूस ही ना हो। चोरों की कोई अवार्ड की तकरीब क्यों नहीं होती? मैं आध दर्जन तो जीत ही जाती। तुम्हारे जीतने से पहले आधे चोर अवार्ड चुरा के ही ले जाते। कह के बदवक्त उसने हंसी दबाई और संजीदा चेहरा बनाए सिक्योरिटी के पीछे चलती गई। ये मिस Talia मुराद है मैम। उसने उसके करीब आने पे तारुफ करवाया तो वो दोनों बहन भाई उसकी तरफ घूमे। सामने खड़ी सफ़ेद लंबी स्कर्ट और सुर्ख मिनी कोट वाली लड़की की खूबसूरत आंखों में खुशगवार हैरत दर आई थी। Mrs Asra Fateh, of course, ये तो आपकी गैलरी है, मुझे ख्याल क्यों नहीं आया कि आपसे भी मुलाकात हो सकती है। वो मुतासिर और खुशी से आगे बढ़ी और मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। असरा मुस्कुराई। उसने तंगू कामिल की नौकरानी को नहीं पहचाना था और उसका हाथ थामा। मैंने Fatih रामजल को वोट दिया था, बारिसन नेशनल को। वो गर्मजोशी मगर वकार से असरा का हाथ दोनों हाथों में थामे बोली और उंगलियां तलाई ब्रेसलेट की तरफ बढ़ाईं। जैसे ही उसके पोरों ने ब्रेसलेट की जंजीर को छुआ, उसे करंट सा लगा। जंजीर दहकने लगी थी, गरम जैसे सोना उबल रहा हो। एकदम उसने हाथ पीछे हटाया। असरा चौंकी, मगर वो फौरन से संभल गई और जबरन मुस्कुराई। Fan moment, you know. रंगत जरा फीकी पड़ी। एक चोर नज़र उसकी कलाई पे डाली। ब्रेसलेट चमक रहा था, तेज रोशन सा, मगर असरा उसकी तरफ मुतवज्जे नहीं थी, ना उसे गरमाइश महसूस हुई। उसकी नज़र Talia के कानों से लटकते सुर्ख याकूत पे जम गई। आंखें चमकी। मिसबा कह रही थी आप इस पेंटिंग में इंटरेस्टेड हैं। अशर पेंट पेंट की जेबों में हाथ डाले खामोशी से दोनों को देख रहा था। जी बिल्कुल। वो उंगली से सुनहरी बाल पीछे हटाते हुए मुस्कुराई। मुझे कदीम चीनी पेंटर्स का काम बहुत फैसिनेट करता है। मेरे बेडरूम में सिर्फ चीनी आर्ट वर्क है, पोर्सलीन और चीनी पेंटिंग्स। मगर ये पेंटिंग बराए फ़रोख्त नहीं है। असरा उसी इत्मीनान से मुस्कुरा के बोली तो अशर ने बेइख्तियार उसे देखा, नज़रों में तंबीह की, मगर वो Talia को देख रही थी। मैं इसको नीलामी में रख रही हूँ, आप नीलामी में आएँ और दूसरे लोगों की तरह बोली लगाएं। अगर आपकी कीमत अच्छी हुई तो आप इसको जीत लेंगी। अशर ने ज़ब्त से गहरी सांस दी और Datin उसके कान में बोली, चालाक बिजनेस वूमेन है ये खातून। मालूम हो गया कि तुम्हें पेंटिंग पसंद आ गई है तो अब कीमत बढ़वा रही है। नीलामी वाले दिन ये अपना बंदा बिठा देगी जो बोली लगाता लगाता कीमत को लाखों में ले जाएगा और तुम दस गुना कीमत पे ख़रीदने पे मजबूर होगी। खैर, ब्रेसलेट चुरा लिया है तो निकल आओ, क्योंकि बाहर Fatih रामजल की गाड़ियों का काफिला आ रहा है। श्योर, मैं ऑक्शन में ख़रीद लूँगी और मुझे मालूम है कि मैं इसे ख़रीद लूँगी।
वो जबरन मुस्कुरा के बोली तो असरा खुले दिल से मुस्कुराई। आपसे मिलकर अच्छा लगा Talia. मिसबा प्लीज़ इनको इनविटेशन कार्ड ला कर दो और गेस्ट लिस्ट में इनका नाम डालो। फिर अशर को देखा और उसी मुस्कुराहट के साथ बोली, Talia, ये मेरा भाई है अशर महमूद, आप यकीनन इनको जानती होंगी। Two piece tie, hair hair mousse से माथे के ऊपर खड़े बाल और वजीह चेहरे की मुस्कुराहट। Talia ने पहली दफ़ा निगाहें फेर के अशर को देखा, जबरन मुस्कुराई और सर को खम दिया। इनको कौन नहीं जानता। अशर जो पैंट की जेबों में हाथ डाले खड़ा था, उस बात पे हल्का सा हंस दिया। मैं इसको तारीफ समझूंगा। फिर उसी महसूस अंदाज में उसे देखकर पूछने लगा, तो आप क्या करती हैं Talia? मैं मुख्तलिफ क्लब्स की मेंबर हूँ, चंद कारपोरेट शेयर्स की मालिक हूँ, पार्टीज़, चैरिटीज़, मसरूफ़ ज़िंदगी गुजर रही है। वो कनखियों से देख सकती थी कि गैलरी का मरकज़ी दरवाज़ा खुला था और अंदर चंद अफराद दाखिल हुए थे। सूट में मलबूस बॉडीगार्ड्स और उनके दरमियान मुस्कुरा के कदम उठाता Fatih रामजल। उसके दिल की धड़कन तेज़ हुई। माशाअल्लाह, इम्प्रेसिव। अशर ने सताइशी अंदाज में अबरू उठाए। और आपको आर्ट कलेक्शन का शौक भी है? असरा ने एक नज़र नीचे डाली और उसी बेनियाजी से वापस Talia की तरफ मुतवज्जे हो गई। बहुत ज़्यादा। That's great, फिर तो आपको आर्ट की कदर होगी। इनफैक्ट उसकी आवाज़ में दबा दबा सा जोश भरा। हमारे पास पाइनम की एक पेंटिंग बतौर अतिया आई है और मैं उसे भी नीलामी में रख रही हूँ। अच्छा, वो खुशगवार से हैरत से बोली, कौन सी पेंटिंग? घायल गज़ाल। Talia की मुस्कुराहट एकदम गायब हुई, आंखों में बेयकीनी दर आई। घायल गज़ाल? हम्म, तुम देखना चाहोगी? कहने के साथ उसने सिक्योरिटी को एक इशारा किया और फिर अशर को देखा। तुम अपने बहनों की अटेंड करो और उनको बताओ कि अरब मेहमान जा चुके हैं। दांत पे दांत जमा के बोली और सीने पे बाजू लपेटे मुड़ गई। Talia फ़ौरन उसके पीछे लपकी। अशर बदमज़ा हुआ मगर गहरी सांस लेकर मुड़ गया। एक मिनट, क्या उसने कहा घायल हिरन? कॉफ़ी शॉप में बैठी Datin कान में लगा आला दबाते हुए चौंक के बोली, मगर घायल हिरन तो हमने उस अरब शहजादे के जजीरे वाले घर से चुराया था और उसकी जगह तुम्हारी बनाई गई नकली पेंटिंग रख दी थी। हम्म, वो दबी आवाज़ में गैर आरामदेह से बोली और असरा के पीछे चलती गई। जहन में झक्कड़ चल रहे थे। Talia, असली घायल गजाल तो हमारे पास है, फिर मिसेस असरा को अरब मेहमान ने नकली पेंटिंग क्यों अतिया दी? Datin हक तक थी। डेढ़ साल से उस अरब शहजादे ने पेंटिंग की चोरी की रिपोर्ट नहीं की थी क्योंकि वो उसके बाप की थी और वो ये जानते हुए भी कि असली पेंटिंग चोरी हो चुकी है, बाप की वजह से चुप रहा, तो अब क्यों? Talia खामोशी से असरा के हमरा ऑफिस में दाखिल हुई। सिक्योरिटी के दो अफसरान वहाँ खड़े थे और पेंटिंग को पैक कर रहे थे। असरा ने उनको इशारा किया तो वो उसे दोबारा से वापस निकाल के सामने रखने लगे।
वाह! Talia मसनूई सताइश से कहती करीब आई और झुक के गौर से उसे देखा। ये आपको अतिया की गई है? हाँ, आपको स्पाइलम का काम पसंद है? रिवर्स ग्लास पेंटिंग मेरी पसंदीदा है मिसेस असरा। वो उसी तरह झुकी खड़ी आंखें छोटी करके बारीक बीनी से पेंटिंग का जायजा ले रही थी। कान में Datin बोली, ये तुम्हारी वाली है? हूँ, Talia ने मुस्बत सा हंकार उभरा, फिर सीधी हुई। आपने इसको किसी एक्सपर्ट से ऑथेंटिकेट करवाया? हाँ, अभी कुछ देर पहले करवाया है, ये असली है। असरा मुस्कुरा के जोर देकर बोली तो Talia भी मुस्कुरा दी और फिर से उस पेंटिंग को देखा। Talia, कोई मिसेस असरा को स्कैम करने की कोशिश कर रहा है। खैर, ये हमारा मसला नहीं है। Datin ने अपनी फिक्र को खुद ही रद्द कर दिया। तुम ब्रेसलेट लेकर निकल आओ बस। ओके, मैं चलती हूँ अब। वो मुस्कुरा के मुसाफा करने आगे बढ़ी तो देखा उसके हाथ के करीब आते ही ब्रेसलेट का सोना चमकने लगा है। Talia का दिल बैठने लगा। बस वाजबी सा उससे हाथ मिला के वापस खींच लिया। चमक मानिद पड़ गई जैसे ब्रेसलेट ठंडा पड़ गया हो। अच्छा लगा आपसे मिलकर Talia, ऑक्शन में मुलाकात होगी। असरा खुश नजर आती थी। वकार से एक हाथ बढ़ा के Talia के कंधे को दबाया तो वो फीका सा मुस्कुरा दी। तभी दरवाज़ा खुला तो Talia का दिल धड़का, अलबत्ता वो मुड़ी नहीं। मैं लेट हो गया, चले गए वो साहब? वो बेनियाजी और खुशगवार मूड में कहता अंदर दाखिल हुआ। गार्ड बाहर ही रुके थे और उसके साथ सिर्फ अशर अंदर आया था। आते साथ ही उसने इधर उधर गर्दन घुमाई। तो ये है उनका अतिया। मेज़ के किनारे वो रुका और एक बेनियाज सी नज़र उस पेंटिंग पे डाली। क्या कसूर था उस बेचारे जानवर का जो उसको ज़ख्मी हालत में पेंट करना ज़रूरी था? वो अफसोस से करके बोला था। असरा ने उसे घूरा, मगर जब बोली तो आवाज़ काफ़ी शाइस्ता थी। ये हमारी नीलामी की सबसे कीमती पेंटिंग होगी। एक तो मैं ये समझने से कासिर हूँ कि लोग एक कैनोस के टुकड़े पे इतना पैसा क्यों लगाते हैं, जबकि करोड़ों इंसान भूख का शिकार हैं, पढ़ नहीं सकते, अच्छे कपड़े नहीं पहन सकते और वो बेरहमी से पेंटिंग को देख के तबसरा कर रहा था। वो हनूज रुख मोड़े खड़ी थी। इसीलिए भाई, काका की ऑक्शन का एक बड़ा हिस्सा चैरिटी में जाएगा। अशर ने नरमी से उसे टोका। Fatih ने हनूज गर्दन झुकाए पेंटिंग को देखते शाने झटके। वाकई दैट्स गुड असरा। Fatih, इनसे मिलो, ये Talia मुराद हैं। असरा ने Talia को यूं गोमगो सा खड़ा देखा तो खेंकार के Fatih को मुतवज्जे किया। उसके कहने पे उसने नज़र उठाई और फिर दाएं तरफ देखा। वहां सुनहरे बालों वाली दराज कद लड़की खड़ी थी। कंधों पे सुर्ख मिनी कोट पहने सफ़ेद पाँव तक आते लिबास वाली Talia ने नज़रें उठाईं। दोनों की निगाह मिली। अशर फ़ौरन से बोला, Talia एक मारूफ सोशलाइट हैं, एक वसी वरासत की मालिक, मुख्तलिफ चैरिटीज़ और आर्ट ऑक्शन में हिस्सा लेती हैं। हमारी चैरिटी की मुस्तकबिल की एक बड़ी डोनर बनने वाली हैं। अच्छा, वो Talia को देख के सादगी से मुस्कुराया। सो आप क्या करती हैं ताशा? Talia, असरा ने हल्के से तौसीक की, मगर वो मुतवज्जे नहीं था। Talia ने बदवक्त लब खोले।
मैं एक कंपनी में शेयर होल्डर हूँ, स्लीपिंग पार्टनर और मुख्तलिफ़ चैरिटीज़ में डोनेट करती रहती हूँ। मगर ये तो आपके माँ बाप का पैसा है ना, वरासती दौलत। इसको खर्च करना कोई बड़ी बात नहीं है। आप खुद क्या करती हैं? आपके क्या टैलेंट्स हैं? क्या कामयाबियाँ हैं? वो उसी संजीदगी से बोला था। Talia के सारे अल्फाज ख़त्म हो गए, गला सूखने लगा। मैं सोशलाइजिंग और मतलब तुम कुछ नहीं करती ताशा, कुछ भी नहीं? वो मुताज्जब हुआ था। इतना तेज़ बोलता था कि सामने वाले को जवाब का मौका ही नहीं मिलता था। कोई ज़िंदगी में बड़े गोल्स, बड़े ख्वाब कुछ नहीं है तुम्हारे? टू बैड। इंसान को ऐसे अपनी ज़िंदगी ज़ाया नहीं करनी चाहिए। असरा ने बेख्तियार माथा छुआ, मगर वो अब अशर की तरफ मुतवज्जह था। तुम एक काम करो, मेरे साथ ऑफिस आओ। मैं मैं चलती हूँ, वो कहकर जल्दी से मुड़ गई और बाहर निकल आई। गैलरी में आकर चंद गहरे सांस दिए। रंगत बेरंग पड़ रही थी। दिल अजीब सी कैफियत का शिकार था। बार बार कनपटी को छूती, कभी गर्दन पे हाथ रखती। Fatih के मुलाजिम गैलरी में गरोह की सूरत खड़े थे। वो गैलरी में चलती गई। आंखों में नमी दर आई थी। रोने का दिल चाह रहा था। कनखियों से उसने देखा कि मुलाजमों के घरों में से एक शख्स ने मुड़कर उसे देखा और फिर उसके पीछे आया। वो परवाह किए बिना चलती रही। बात सुने, उलझी हुई आवाज़ में वो उसके पीछे आकर बोला तो वो बादल नखास्ता रुकी और पलटी। वो कोट और शर्ट में मलबूस आम शक्ल सूरत का मल का मले नौजवान था। उसका चेहरा देख के वो चौंकी। ये वही है ख्वाब वाला। मैं, Fatih और ये, हम तीनों के सर पे हुम्मा था। मगर जाहिर नहीं किया और रुखाई से बोली, आप कौन? मैं Fatih साहब का बॉडी मैन हूँ। उस दिन हम तंगू कामिल के घर आए थे। असल में वो मेरी जॉब का पहला दिन था। पहला दिन कोई नहीं भूलता। मैंने आपको वहाँ देखा था, है ना? वो उलझन और ज़रा जोश से कह रहा था। आप तंगू कामिल की मुलाजमा है ना? Talia मुराद अपनी जगह बिल्कुल सुन खड़ी रह गई। आपके बाल फ़र्क थे और हुलिया भी, मगर आप वही हैं, है ना? उस दिन आप नौकरानी क्यों बनी हुई थी? उसके अंदाज में सादगी और ताज्जुब था। Talia की रंगत गुलाबी पड़ने लगी। कुआलालंपुर से चंद घंटे की मुसाफत में मला के शहर में एक कदीम किला वाक़ था। उसकी दीवारें गदली और खस्ता हाल थीं। एक अंदरूनी दीवार के कोने में चंद अल्फाज खुदे नज़र आते थे, जैसे सदियों पहले किसी ने हाथ से दीवार के गारे में नुकीली शय से लिखे हों, जो गारा सूखने पे वहाँ अमर हो गए थे। वो कदीम जावी रस्मुल ख़त में लिखी एक तवील नज़म थी, जिसके पहले दो मिसरे बदवक्त पढ़े जा रहे थे। ताशा की याद में। वो जो शहजादियों जैसी थी और उसने एक गुलाम से शादी की थी और उसको आज़ाद कर दिया। अगले अल्फाज दीवार की कालक और मैल में छुप से गए थे।